कल्किवादी घोषणा पत्र को लागू करने का अगला कदम है एक देश में लागू करना। अभी जो सिर्फ एक विचार है, सिर्फ एक पुस्तक है, उसको एक देश में लागू करके दिखाना है ताकि लोग देख सके। ये सिर्फ एक अच्छा विचार नहीं बल्कि इसको सफलतापूर्वक लागू भी किया जा सकता है। एक थिंक टैंक बनेगी जिसका बजट रहेगा 100 करोड़। कल्किवादी घोषणा पत्र पर विचार विमर्श करना, उसकी आलोचनाओं को संबोधन करना, बौद्धिक स्तर पर उसको कम से कम उथल पुथल के रास्ते लागू करना, उस किस्म का एक रोड मैप चाहिए। उस बौद्धिक स्तर के काम के साथ साथ एक संगठन निर्माण होनी है। नई पीढ़ी सामने आएगी। बांग्लादेश में जो हुआ, नेपाल में उससे ज्यादा नाटकीय ढंग से सत्ता परिवर्तन होना है। सारी दुनिया देखेगी, उसको देखने दुनिया भर से लोग आएंगे। सिर्फ उस पर्यटन से देश का खर्चा चल सकता है। उतने लोग आएंगे दुनिया भर से भर से कल्किवादी अर्थतंत्र को देखने। बात समझ के लोग क्रांति करेंगे, सत्ता परिवर्तन करेंगे। सत्ता में आने के बाद कम से कम उथल पुथल के रास्ते कल्किवादी अर्थतंत्र को लागू किया जाएगा। कल्किवादी अर्थतंत्र को लागू करने का मतलब होता है रातों रात गरीबी समाप्त, रातों रात बेरोजगारी समाप्त, रातों रात महिला पुरुष समानता लागू।